Namaskar Dosto, स्वागत है आप सभी का technique fever YouTube channel में। दोस्तों, मैंने अब तक आपको क्रेडिट कार्ड और banking के बारे में खूब सारी जानकारी दी है, लेकिन मुझे लगता है कुछ बेसिक जानकारी जो मुझे आपको सबसे पहले देनी चाहिए थी वो मैं आपको नहीं दे पाया हूँ। तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से चेक भर सकते हैं प्रॉपरली, ताकि कोई गलती ना हो। काफ़ी लोग चेक गलत भर देते हैं, बाद में वो रिजेक्ट हो जाता है। तो आपको आज के इस video में जानने को मिलेगा कि आपको प्रॉपरली चेक कैसे फिल करना है। तो चलिए देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक्सिस बैंक की चेक बुक है जो कि मेरी पर्सनल चेक बुक है। इसमें मैंने एक फ्रेश पेज खोल लिया है। यहाँ पे आपको सबसे पहले तारीख डालनी है। तारीख डालनी है आपको D D M M Y Y के फॉर्मेट में, यानी कि आपको दो डिजिट में यहाँ पे तारीख डालनी है। अगर आपकी तारीख पाँच तारीख है या छः तारीख है तो आपको पहले जीरो लगा लेना है। आज पंद्रह तारीख है तो मैं ये पंद्रह लिख रहा हूँ, और महीने में भी आपको अगर सिंगल डिजिट में मंथ आ रहा है तो आपको जीरो लगा लेना है। आपको दो डिजिट में ही मंथ लिखना है, और साल को आपको चार डिजिट में लिखना है, यानी कि दो हज़ार इक्कीस, तो चार डिजिट में आपको साल को लिखना है। इसके बाद में आप किसको पे करना चाहते हैं उसका यहाँ पर नाम आपको लिखना है। वो आदमी हो सकता है या इंसान हो सकता है या फिर कोई कंपनी हो सकती है, महिला भी हो सकती है। उनका आपको यहाँ पर नाम लिखना है, मैच करना चाहिए उनके बैंक अकाउंट से। आपको ये बढ़िया तरह से स्पेस देखिएगा, नाम में स्पेस है तो यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अमाउंट लिखना है न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में। तो मैं यहाँ पे दस हज़ार लिख रहा हूँ, तो आप यहाँ पे दस हज़ार लिखने के बाद में डॉट लगा के पैसे भी आपको लिखने हैं। तो यहाँ पे आप जीरो जीरो पैसे करके आप यहाँ पे स्लैश करके एक डैश का साइन बना दीजिएगा। अब आपको पैसे को वर्ड्स में लिखना है, तो आप अगर चाहें तो हिंदी में इसको लिख सकते हैं, चाहें तो आप इंग्लिश में लिख सकते हैं। जो भी लिखेंगे उसके बाद में आपको ओनली लिखना है। तो मैं यहाँ पे टेन थाउजेंड्स ओनली लिख रहा हूँ। आप हिंदी में लिख रहे हैं तो मात्र या केवल लिख सकते हैं। जो खाली जगह बच रही है आपको उसको चाहें तो आप उसको इस तरह से क्रॉस कर सकते हैं ताकि कोई भी उसका मिसयूज ना कर पाए। वैसे कोई ज़्यादा इसका फ़ायदा होता नहीं है, तो कोई भर नहीं पाया क्योंकि सेम अमाउंट है। उसके बाद आपको साइन करने हैं अपने, जो आपने बैंक में साइन किए हुए हैं वही साइन आपको यहाँ पे कर देने हैं। जब आप ये साइन कर देंगे आपका चेक कंप्लीट हो गया। लेकिन आप चाहते हैं कि जिस आदमी को आपने चेक दिया है ये उसके अकाउंट में ही जाए, उसको कैश ना जाए, तो आप कोने पे तिरछी लाइन खींच के लेफ्ट हैंड साइड में वहाँ पे अकाउंट पे या अकाउंट ओनली लिख सकते हैं। तो अब ये अकाउंट के अंदर ही डाला जा सकता है, जो पैसा होगा वो technique fever के अकाउंट में ही जाएगा, उसको कैश नहीं मिलेगा। तो इस तरह से आप चेक को भर सकते हैं। चेक भरने के बाद में आपको उसका रिकॉर्ड रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चेक तो फाड़ के आप किसी को दे देंगे, फिर आपको पता नहीं रहेगा कि आपने किसको कितने अमाउंट का चेक दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको डेट डालनी है। डेट डालने के बाद में आपको चेक नंबर डालना है। चेक नंबर किसको इशू किया है वो आपको डालना है, कितने अमाउंट का किया है।
कितना अमाउंट वो जमा कर रहे हैं, कितना उनका बैलेंस बच रहा है, वो सब फिल करके आपको चेक फाड़ के जिस व्यक्ति को भी आप देना चाहते हैं उनको आप दे सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये video आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये video पसंद आया है और आप इस तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं फ्यूचर में, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। Video पसंद आया है तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए। इसी के साथ मिलूंगा आपसे अपने आने वाले किसी दूसरे video में। तब तक के लिए खुश रहें और सीखते रहें कोई नई टेक्निक।